तो प्यारे बच्चों, आज हम डिस्कस करेंगे क्लास टेंथ सब्जेक्ट मैथमेटिक्स का जो annual practice paper आया हुआ है लेटेस्ट डीओई की तरफ से, उसमें सेक्शन ई में क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन के सॉल्यूशन को इससे पहले section A B C upload है, जो क्वेश्चन बचे हैं सेक्शन डी में वन बाय वन करके वो भी अपलोड कर दूंगा। तो अभी क्वेश्चन थर्टी सेवन देख लो, ओके। बाकी सारे असेसमेंट और mid term annual practice paper भी अपलोड है, सैम्पल पेपर भी अपलोड है, और जो पेपर हुआ था मॉर्निंग शिफ्ट इवनिंग शिफ्ट उसका भी सॉल्यूशन अपलोड है, कमेंट चेक कर सकते हो, ठीक है। क्वेश्चन है, रमेश एयर इंडिया में पायलट हैं। कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान कई भारतीय यात्री सिंगापुर हवाई अड्डे पर फंस गए थे। भारत सरकार ने उन्हें लाने के लिए विशेष विमान भेजा। श्री रमेश इस ऑपरेशन का नेतृत्व कर रहे थे। वह इन यात्रियों को लेकर सिंगापुर से नई दिल्ली के लिए उड़ान भर रहा है। उड़ान भरने के बाद उनका विमान लगातार एच ऊंचाई पर उड़ रहा है। आकृति अनुसार प्रातः दस बजे विमान का उन्नयन कोण तीस डिग्री तथा दस बजकर दो मिनट पर साठ डिग्री है। उपरोक्त जानकारी का उपयोग करते हुए निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो। ये डायग्राम है। क्वेश्चन वन देखो, बिंदु ए और हवाई जहाज के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए जब दोनों के बीच का उन्नयन कोण साठ है। ये देखो, ये इस ट्रायंगल में देखना है, उन्नयन कोण साठ है। तो सॉल्यूशन देखो, आंसर नंबर थर्टी सेवन का फर्स्ट, हमको बिंदु ए और जहाज, जहाज कहाँ पर है, सी पर है, इसके बीच की दूरी निकालना है। तो देखो ध्यान से, त्रिभुज ए सी सी डैश में, हिंदी में लिखेंगे, इंग्लिश वाले लिखेंगे, in triangle A C C dash. ध्यान से देखो, ए सी क्वेश्चन मार्क है, निकालना है, थीटा दिया है साठ, ए सी डैश नीचे देखो कितना दिया एक सौ पचास। तो हम कोस का फॉर्मूला लगाएंगे, कोस साठ लगा देंगे। फॉर्मूला होता है बी बाई एच यानी आधार बटे कर्ण। अब देखो आधार क्या है, ए सी डैश लिख लिया गया, कर्ण क्या है, ए सी बटे में ए सी लिख लिया गया। इसकी वैल्यू रख दो, कोस साठ एक बटे दो होता है, ए सी डैश की वैल्यू एक सौ पचास रख दिया, बटे में ए सी सेम है, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, ए सी का वन से होगा सेम आएगा, एक सौ पचास का दो से हो जाएगा, कितना आ जाएगा, तीन सौ मीटर ए सी निकल आएगा, ठीक है। ये ध्यान में रखना। तो ये आपका आंसर नंबर फर्स्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे देखो, अब इसमें सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ क्या समझना था आपको कि जो जहाज़ के बीच की दूरी और बिंदु ए के बीच की दूरी है ये ए सी है, ठीक है। तो आपको साठ डिग्री के हिसाब से बता रहा है, तो इस त्रिभुज पर फोकस करना है, ठीक है ना। त्रिभुज का नाम क्या है, ए सी सी डैश। अब इसके बाद में आपको पता होना चाहिए कोस लगाएं साइन लगाएं, क्योंकि जो चीज़ें निकालना है उसमें से एक पता होना चाहिए। तो कोस के अकॉर्डिंग आधार बटे कर्ण हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। ए सी कितना निकल आएगा, तीन सौ मीटर। अगला क्वेश्चन नंबर टू, हवाई जहाज़ की ऊंचाई एच क्या है? हवाई जहाज़ की ऊंचाई, अब देखो जब ये एच दिया है तो ये भी एच ही होगा, ये दोनों बराबर होंगे, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि ये देखो एच ऊंचाई पर उड़ रहा है, ठीक है ना। आगे देखो सॉल्यूशन इसका सेकंड का। अब देखो आंसर नंबर सेकंड में हमको निकालना है सी सी डैश, अगर ये एच है तो ये भी एच होगा, ठीक है। तो ट्रायंगल का नाम क्या है, ए सी सी डैश में, ठीक है। देखो ध्यान से लिखेंगे त्रिभुज ए सी सी डैश में, इंग्लिश में in triangle A C C dash, C C dash question mark है, सी सी डैश देखो ध्यान से, सी सी डैश ये हमको निकालना है, ठीक है ना। क्वेश्चन मार्क है, थीटा साठ ही ले लेंगे तो हम साइन लगा देंगे। साइन का फॉर्मूला साइन साठ क्या होता है, लंब बटे कर्ण। लंब क्या है देखो ध्यान से, ये लंब है, सी सी डैश लंब है, कर्ण क्या है ए सी। तो यहाँ पर हम लिख लेंगे वही सी सी डैश बटे में ए सी, यानी कि लंब बटे कर्ण, इंग्लिश में पी बाई एच। साइन साठ की वैल्यू रख दी गई, सी सी डैश पर एच रख सकते हैं और ए सी आप निकाल चुके हो ऊपर, देखो ध्यान से कितना तीन सौ रख दिया गया। सोल्व कर लो, क्रॉस मल्टीप्लाई, एच का टू से होगा टू एच, तीन सौ रूट तीन सेम आ जाएगा, तो दो एच बराबर तीन सौ रूट तीन, एच बराबर तीन सौ रूट तीन बटे में दो आ जाएगा। दो से तीन सौ को कट कर दो, एक सौ पचास आ जाएगा, रूट तीन साथ में लिख दो, तो एच आ गया एक सौ पचास रूट तीन मीटर, ठीक है। ये सेकंड का आंसर है। अगला क्वेश्चन थर्ड, हवाई जहाज़ द्वारा तय दूरी डी कितनी है? डी, ये डी है ना, दे रखे हैं, ये हमको निकालना है। सॉल्यूशन देखो, आंसर नंबर थर्ड में हमको निकालना है डी, ठीक है, यानी बी सी निकालना है। अब त्रिभुज ए बी बी डैश में देखो ये तीस दिया है तो हम लगाएंगे टेन का फॉर्मूला, टेन तीस लगाएंगे, वो होता है लंब बटे आधार। लंब कितना आपका एच है जो कि बी बी डैश है, आधार क्या है आपका ए बी डैश है, और इसमें दो चीज़ें हैं, एक तो बी डैश सी डैश है प्लस ये इतना देखो ए सी डैश है, ठीक है। और ऊंचाई ये निकाल चुके हो, सेम ये भी उतनी ही होगी, तो इसकी वैल्यू हम फटाफट रख देते हैं आंसर नंबर थर्ड में। डी बराबर क्वेश्चन मार्क, त्रिभुज ए बी बी डैश में, इंग्लिश में in triangle A B B dash, theta तीस है, टेन तीस लगाएंगे, लंब बटे आधार पी बाई बी होता है, ठीक है। इस प्रकार उसको हम लंब आधार यहाँ पर जो भी है लिख दिया गया है। इस ट्रायंगल में ये लंब है और ये क्या है, आधार है, ठीक है। अब इसकी वैल्यू रख देंगे तो देखो ध्यान से, टेन तीस एक बटे रूट तीन, बी बी डैश एच है और ए बी डैश यहाँ पर देखो तो ए बी डैश बराबर है A C dash plus B dash C dash. अब देखो ध्यान से, ए बी डैश बराबर है, ध्यान समझना, यहीं पर समझना है आपको। ए बी डैश बराबर है B dash C dash plus ये क्या है ए सी डैश, तो एक सौ पचास रख देंगे यहाँ पर। और देखो बी डैश सी डैश बराबर किसके होगा, डी के, तो यहाँ पर हम डी रख देंगे। और एच, एच आप निकाल चुके हो, ठीक है ना, जो ये है वही एच है, ठीक है। तो एच की वैल्यू भी रख देंगे, ध्यान रखना, एच भी निकाल चुके हो, एच पर हमको ये रखना है। तो यहाँ पर क्या करना है, एच पर पी बी डैश एच है, एच रखा, एच की वैल्यू आ गई, और यहाँ पर इसकी वैल्यू रखेंगे तो 150 प्लस डी रख देंगे, ठीक है। टेन तीस की वैल्यू आप एक बटे रूट तीन रख चुके हो, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो तो एक से होगा डी, एक सौ पचास इधर आ जाएगा, और इधर एक सौ पचास रूट तीन रूट तीन का गुणा हो जाएगा साथ में, तो तीन जोड़े में से निकलेगा, ये आ जाएगा चार सौ पचास, तो डी बराबर इधर माइनस हो जाएगा, आ जाएगा तीन सौ मीटर, ठीक है, तीन सौ मीटर आ गया। क्लियर है, ये थर्ड का आंसर है। अगला अथवा, अथवा क्वेश्चन है, बिंदु ए और हवाई जहाज़ के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए जब दोनों के बीच उन्नयन कोण तीस है। तो देखो ए और जहाज़ के बीच की दूरी, अब यहाँ पर हमको निकालना है तीस के हिसाब से ये है जहाज़, एक ये थी एक ये थी, तो हमें इस ट्रायंगल पर फोकस करना है ए बी बी डैश पर, ठीक है ना। ध्यान से देखो हमें कितना लेना है, थीटा कितना है, तीस है। तो देखो ध्यान से लिखेंगे in triangle A B B dash, त्रिभुज ए बी बी डैश में ए बी निकालना है, थीटा तीस है, ठीक है। देखो ए बी निकालना है, ए बी ये हमको निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम साइन तीस लंब बटे कर्ण, और लंब कितना है बी बी डैश, कर्ण है ए बी। ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, लंब कितना है इसमें बी बी डैश, कर्ण कितना है ए बी, ठीक है। तो यहाँ पर अप्लाई करेंगे सेम, साइन तीस की वैल्यू एक बटे दो, बी बी डैश की वैल्यू निकाल चुके हो कितना, एक सौ पचास रूट तीन, ठीक है। ये कितना निकाले हो, एक सौ पचास रूट तीन, ध्यान रखना, ठीक है। एच के बराबर था इसीलिए। आगे तो यहाँ पर आपको फोकस करना है, ए बी पर ए बी है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, ए बी को एक से करोगे ए बी, एक सौ पचास का दो से गुणा होगा तीन सौ रूट तीन मीटर आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, ध्यान रखना, बस वैल्यू पर फोकस करना है। आगे इसी में क्वेश्चन कर रहा है कि हवाई जहाज़ किस गति से उड़ रहा है, हमें गति निकालना है। ठीक है, तो देखो ध्यान से, डिस्टेंस हमने कितना निकाला है, तीन सौ मीटर। ठीक है, और देखो समय क्या है, समय कह रहा है कि दस बजे से दस बजकर दो मिनट, यानी दो मिनट की बात कर रहा है ये, ठीक है ना। और डिस्टेंस कितना है, तीन सौ, और समय दो मिनट। ध्यान से देखो, दो मिनट ही हो रहा है ना, दस बजे से दस बजकर दो मिनट, दो मिनट की बात हो रही है समय के बारे में। ठीक है, तो हमें गति निकालना है, तो गति के लिए फॉर्मूला होता है चाल बराबर दूरी बटे समय। सॉल्यूशन देख लो। तो यहाँ पर इंग्लिश में स्पीड, हिंदी में गति, D by T, distance by time, दूरी बटे समय। दूरी तीन सौ है बटे में दो, समय दो मिनट, भाग करोगे तो एक सौ पचास मीटर पर मिनट हो जाएगा, मीटर पर मिनट, ठीक है ना, मीटर पर मिनट में आ जाएगा, गति करेगी। ठीक है, तो ये आंसर हो जाएगा, ये कंप्लीट हुआ। देखो ध्यान से, थर्टी सेवन का फर्स्ट का आंसर है ये, फिर से एक बार, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और ये अथवा थर्ड का। ठीक है, थर्ड का अथवा। तो ये क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। अगला क्वेश्चन थर्टी एट अगली वीडियो में डिस्कस करूंगा। कहीं पर डाउट है तो कमेंट कर सकते हो। मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर सकते हो और कमेंट चेक करके other assessment, practice paper, sample paper, mid term paper और प्री बोर्ड पेपर के सॉल्यूशन देख सकते हो, उसकी प्रैक्टिस कर सकते हो। Thank you for watching this video and take care.